हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ Free Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन के जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोस है सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप चाहो तो उनको भी कवर कर सकते हो। तो चले दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक्स एंड उनसे जुड़े हुए लेटेस्ट इंपॉर्टेंट बातें। सो दोस्तों सबसे पहले हम लोग वापस स्टार्ट करेंगे यहाँ पे इंपॉर्टेंट फिलहाल जो खबर यहाँ पे चल रही है बीकाजी। सो बीकाजी का आईपीओ हम लोग को फिलहाल आते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। ग्रे मार्केट प्रीमियम में तो गिरावट देखने को मिल रही है, बट बीकाजी का आईपीओ फिलहाल इसीलिए चर्चे में देखने को यहाँ पे मिल रहा है बिकॉज यहाँ पे हम लोग को पाया गया है कि लगभग 250 करोड़ से ज़्यादा यहाँ पे एंकर इन्वेस्टर ने यहाँ पे बीकाजी के आईपीओ में इन्वेस्ट यहाँ पे करके रखा हुआ है। सो इसी के वजह से हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं बहुत सारे लोगों का कॉन्फिडेंस शायद से बीकाजी फूड्स इंटरनेशनल ये जो आईपीओ यहाँ पे आ रहा है इसमें रिलेटेड अगर हम लोग बात करें तो रिस्पॉन्स शायद से थोड़ा बहुत इसमें यहाँ पे सुधार हो सकता है। सो नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो लुपिन, लुपिन की अगर बात करें तो फार्मा सेक्टर की कंपनी है। एक ज़माने में ये निफ्टी फिफ्टी में ये स्टॉक यहाँ पे हुआ करता था एंड, uh, उसके बाद हम लोग को इसकी, अ, छुट्टी होते हुए देखने को मिली निफ्टी फिफ्टी से लगातार खराब परफॉर्मेंस के चलते। सो दोस्तों लुपिन की भी अगर हम लोग बात करें तो आप सभी लोगों को पता है फार्मा कंपनी है एंड फार्मा कंपनी की बात करें तो यूएस एफडीए तो आप सभी लोगों को पता है। तो इनको एक और इशू यहाँ पे पाया गया है एंड इसके चलते उन्होंने वार्निंग लेटर भी जारी कर दिया है लुपिन का जो महाराष्ट्र बेस्ड एपीआई प्लांट देखने को मिलता है उसके बदौलत। सो यहाँ पे हम लोग ज़रूर कह सकते हैं कि जिस जब भी इस प्रकार की आपत्तियाँ पाई जाती है तो उस कंपनी के लिए वो पॉजिटिव बातें बिल्कुल भी यहाँ पे नहीं होती है। सो लुपिन के ऊपर भी आप चाहो तो इसके चलते फोकस बना के यहाँ पे रख सकते हो। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों कल का दिन। यस, वैसे तो डेली बेसिस देखा गया तो अच्छे नंबर्स आ रहे हैं, बट कल का दिन रिजल्ट के हिसाब से बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मतलब इतने सारे बड़े-बड़े कंपनीज जैसे कि आदित्य बिरला फैशन की अगर हम लोग बात करें, उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें तो पेंट में एक्सो नोबेल इंडिया, आप सब लोग पता है ये दुनिया में टॉप फाइव पेंट कंपनी है। नो डाउट इंडिया में उनका बिजनेस इतना कुछ खास यहाँ पे नहीं चला, तो इसके भी नंबर्स हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। उसी के साथ साथ अमृतांजन, इस कंपनी के ऊपर अभी आप फोकस रख सकते हो, एक अच्छी कंपनी है जिसके नंबर्स कल आने वाले हैं। देन निफ्टी फिफ्टी वाली कंपनी एफएमसीजी का दिग्गज स्टॉक ब्रिटानिया, इसके नंबर आने वाले हैं। उसी के साथ साथ कैम्प्स, इस कंपनी के नंबर हम लोग को देखने को मिलने वाले हैं। देन सिप्ला की बात करें, उसी के साथ साथ अगर हम लोग थोड़ा सा और आगे यहाँ पे फटाफट आगे बढ़े तो ई के आई एनर्जी, इस कंपनी के नंबर देखने को मिलने वाले, एस्कॉर्ट के नंबर देखने को मिलने वाले हैं। देन एफ सी एल जिसने हम लोग को शॉर्ट टर्म में बहुत तगड़े रिटर्न्स दिए, इस कंपनी के नंबर देखने को मिलने वाले। गेल के नंबर्स यहाँ पे रहेंगे, जिलेट के नंबर्स यहाँ पे रहने वाले। जिलेट की हालत बहुत खराब यहाँ पे देखने को मिल चुकी है। सो क्या नंबर्स इस वक्त अच्छे रहेंगे जिसके चलते क्या जिलेट के कंपनी में हम लोग को कमबैक देखने को मिलेगा? तो ये एक इंटरेस्टिंग फैक्टर यहाँ पे देखने लायक रहने वाला है। देन गो कलर की अगर हम लोग बात करें, या फिर आप चाहो तो गो फैशन भी बोल सकते हो, जो कि हाल ही में ही हम लोग को एक कंपनी लिस्ट होते हुए देखने को मिली थी। इसके नंबर्स हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। प्लस उसी के साथ साथ एच I L की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, इंडिगो की अगर हम लोग बात करें, बड़े बड़े कंपनी दोस्तों, अभी ये लिस्ट अगर मैं पढ़ने बैठ जाऊँ तो बहुत ज़्यादा टाइम यहाँ पे इसी में यहाँ पे चला जा सकता है। तो बताने का मकसद क्या है कि कल का दिन ये देखिए मैरिको जैसे बड़े बड़े कंपनी के नंबर कल हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। प्लस अगर मैं थोड़ा सा और नीचे यहाँ पे जाऊँ तो एक दो और बड़ी कंपनी आप लोगों को यहाँ पे दिखाना चाहूँगा, जैसे कि आप देख सकते हो टाइटन, टाइटन कंपनी के नंबर आने वाले, टीटी के प्रेस्टीज के नंबर आने वाले, हॉकिंग्स के तो नंबर आ चुके, टीवीएस मोटर के नंबर, बाप रे बाप। तो कल का दिन तो हम लोगों के लिए इंटरेस्टिंग रहने वाले, यशो इंडस्ट्री के भी नंबर कल आने वाले हैं। सो ज़रूर कल का दिन बहुत इंटरेस्टिंग रहने वाला है, इसके ऊपर आप फोकस रख सकते हो। देन दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे बात करें Bank Of England, यस दोस्तों फाइनली Bank Of England को यहाँ पे मतलब हम कह सकते हैं जो डिसीजन पहले लेना चाहिए था वो फाइनली उन्होंने यहाँ पे ले लिया। इंटरेस्ट रेट पहले वो हाइक कर रहे थे, बहुत ही छोटा छोटा सा Rate Hike देखने को मिलता था, and finally Bank of England ने तगड़ा Rate Hike यहाँ पे कर दिया। आप देख सकते हो Bank of England make the biggest interest rate hike in a thirty years. So कितना बेसिस पॉइंट का यहाँ पे Rate Hike उन्होंने यहाँ पे किया है, तो दोस्तों आप देख सकते हो Bank of India raises, Bank of England raise its benchmark rate by 75 basis point. So चलिए देर आए दुरुस्त आए, थोड़ा बहुत तो अभी हम लोग को सुधार देखने को यहाँ पे मिल रहा है, उनको ज़रूरत है क्योंकि वहाँ का जो inflation है वो तो अमेरिका से भी ख़राब है। एंड वहाँ पे वो Rate Hike कर रहे थे कितना, 25 बेसिस पॉइंट, 25 बेसिस पॉइंट, बोलने के लिए तो 4 5 6 बार Rate Hike है, बट कितना वॉल्यूम के हिसाब से बहुत ही छोटा था। तो चलिए फाइनली उन्होंने डिसीजन लिया है, करेक्ट डिसीजन लिया है, 75 बेसिस पॉइंट का Rate Hike देखने को यहाँ पे मिल रहा है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो टर्की, यस दोस्तों टर्की में जो inflation है 24 साल के हाईएस्ट लेवल पे जा चुका है। एंड आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों 85.5% इतना ज़बरदस्त हम लोग को inflation टर्की में यहाँ पे मतलब इतना हायर लेवल पे जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। सो, ऐसे बहुत सारी कंट्रीज है दोस्तों जहाँ पे हम लोग को इस प्रकार के inflation देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। अर्जेंटीना की भी अगर हम लोग बात करें वहाँ पे जो inflation रहता है कुछ ज़्यादा ही स्तर पे हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाता है। सो टर्की की भी हालत आप देख सकते हैं किस प्रकार से यहाँ पे किन चीज़ों के साथ वो डील यहाँ पे कर रही है। देन बात करेंगे दोस्तों Credit Suisse. So Credit Suisse ने यहाँ पे बताया कि जो फोर मतलब इनके जो आने वाले नंबर्स रहेंगे तो उनमें जो उन्होंने पहले जो प्रेडिक्शन दिया था वो अभी उन्होंने यहाँ पे कंटिन्यू नहीं करना चाहिए। ये तो वैसे भी देखा गया तो कॉमन सेंस वाली बात है, प्रॉफिटेबिलिटी भी इनकी इंपैक्ट यहाँ पे हो सकती है। तो ये सारे पॉइंट्स ऑलरेडी बाजार को वैसे पता ही है एंड इसी के चलते तो हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि क्रेडिट स्विस जैसा स्टॉक पाँच साल में 74% डाउन है। अभी इतने पिटाई के बाद हम लोग क्या ही उम्मीद रखें, बट चलिए अच्छी बात है कंपनी ने अपनी साइड से तो फॉर्मेलिटी यहाँ पे कर दी है। देन बात करते हैं थोड़ा सा अमेरिकन बाजार की, तो अमेरिकन बाजार भी अभी भी आप देख सकते हो बिल्कुल फ्लैट ही हम लोग को चलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। कल के दिन जो Rate Hike यहाँ पे हुआ था 75 बेसिस पॉइंट का एक्सपेक्टेड था, बट जो कमेंट्री हम लोग को देखने को मिली थी वो टोटली अनएक्सपेक्टेड थी। अनएक्सपेक्टेड मतलब जिस प्रकार से जिस रवैये से वो उन्होंने जो बातें डिलीवर करी बाज़ार के सामने वो बिल्कुल भी पॉजिटिव साइन यहाँ पे नहीं दे रही थी। अगर आप चार्ट पैटर्न भी देखोगे पाँच दिन का तो आप देख सकते हैं कितना बड़ा नोज डाइव हम लोग को कल के दिन देखने को यहाँ पे मिला है। ऑलरेडी अमेरिकन बाजार प्लस 200 300 पॉइंट चल रहा था एंड वहाँ से एक्स्ट्रा ज़बरदस्त गिरावट, मतलब कुल मिला के 800 पॉइंट मोटा मोटी गिरावट हम लोग को कल देखने को मिली थी टॉप लेवल से। सो कमेंट्री बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी थी, जो कि साफ बताता है कि उनका जो फोकस है वो inflation के ऊपर रहने वाला है एंड इसके चलते वो ग्रोथ को कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए रेडी है एंड रिसेशन भी अगर आ जाएगा तो भी चल जाएगा। सो इतना एग्रेसिवली अगर बातें यहाँ पे होगी तो बाजार तो डेफिनेटली नेगेटिव रिएक्शन यहाँ पे देगा ही देगा, जो कि हम लोग को कल देखने को यहाँ पे मिला था। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे एयर एशिया। यस दोस्तों, एयर एशिया की अगर हम लोग बात करें, उनका जो रिमेनिंग स्टेक था वो भी उन्होंने बेच दिया किसको? सो दोस्तों एयर इंडिया को। तो चलिए ये तो आज नहीं तो कल न्यूज़ तो सामने आने वाली थी, तो अभी कंप्लीटली एयर इंडिया के कब्जे में एयर एशिया हम लोग को आते हुए देखने को भी यहाँ पे मिल चुका है। नेक्स्ट बात करेंगे देवयानी इंटरनेशनल। ये कंपनी फोकस में थी क्योंकि लास्ट इसके पहले जितने भी क्वार्टर थे लॉस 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 देखने को मिल रहा था एंड फाइनली कंपनी ने यहाँ पे प्रॉफिट दिखाया था। इसके चलते इंटरेस्टिंग थे इनके नंबर्स। ड्यूरिंग द मार्केटिंग नंबर आए थे, जब नंबर्स आए तो बाजार ने क्विकली पॉजिटिव रिएक्शन दिखाया एंड बाद में थोड़ा सा डिटेल में नंबर्स पड़े तो बाजार को अच्छे नहीं लगे, फटाफट प्रॉफिट बुकिंग भी यहाँ पे हो गई। So overall number last time जैसे आए थे ना वैसे देखने को नहीं मिले, मतलब लास्ट टाइम के तो एक तरफा नंबर्स थे, कमाल के नंबर थे, ब्यूटीफुल नंबर थे एंड यही प्रॉब्लम होता है, थोड़ा सा उम्मीद हम लोगों की बढ़ जाती है। सो ठीक है, ओके ओके टाइप का परफॉर्मेंस हम लोग को यहाँ पे देवयानी इंटरनेशनल का देखने को मिला है। उसी के साथ साथ लग्जरी आइटम के हिसाब से काम करने वाली कंपनी, खास करके लग्जरी वॉचेस ज्वेलरी से रिलेटेड अगर हम लोग बात करें तो एथॉस लिमिटेड, इसके भी नंबर हम लोगों ने देखे, नंबर्स भी अगर देखा गया तो यहाँ पे भी नंबर ओके ओके टाइप के नंबर्स हम लोग को देखने को यहाँ पे मिले हैं। सो आप चाहो तो इसके ऊपर भी फोकस रख सकते हो कि कल के दिन इस स्टॉक के प्रति क्या रिएक्शन हम लोग को देखने को मिलता है, तो ज़रूर आप रडार के ऊपर इनको रख सकते हो। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे वोडाफोन आइडिया, वोडाफोन आइडिया के नंबर यहाँ पे हम लोग को वापस खराब देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। यस, मतलब पहले भी क्वार्टरली बात करें, ईयरली बात करें, लॉस बढ़ते ही जा रहा है। एंड इसमें कौन सी बड़ी रॉकेट साइंस की बात है, अगर आप अपने कस्टमर को ही नहीं टिका पाओगे तो आपका लॉस आज नहीं तो कल बढ़ने ही वाला है, क्योंकि आपके इनकम प्रॉब्लम क्या हो रही है, इनके एक्सपेंसेस जो रहते खर्चे वो कांस्टेंट रहते हैं एंड जो इनकम है वो लगातार कम हो रहा है। तो अगर इनकम लगातार नीचे नीचे नीचे, खर्चे अगर ऊपर भी नहीं कांस्टेंट भी रहे तो अल्टीमेटली आपको लॉस ही होने वाला है, सीधी सी गणित की बात है। एंड इसी के चलते आप देख सकते हैं वोडाफोन आइडिया अभी तो आठ रुपये का ही यहाँ पे स्टॉक है। अभी इनके लिए तो मतलब दो ही ऑक्सीजन है, आप सब लोगों को यहाँ पे पता है, एक है फंड रेजिंग, जब ये फंड रेजिंग करेंगे प्रॉपरली वो, एंड उसके साथ साथ वो जो उनके ऊपर कर्जा है इससे रिलेटेड जो सारी बातें देखने को मिलती है वो, सो ये दो इनके लिए इंपॉर्टेंट चीज़ है। एंड अलग अलग खबरें यहाँ पे आती रहती है कि ये इन्वेस्ट करेगा वो इन्वेस्ट करेगा, गूगल का भी नाम सामने आया था बट बाद में हम लोग को पता चला वो तो अफवाह ही थी। देन बात करेंगे बेयर क्रॉप साइंस, तो यहाँ पे हम लोग को हायर डिलीवरीज देखने को मिल रहे हैं। बहुत सारे लोग सवाल भी पूछ रहे हैं सर ये स्टॉक कैसा है, स्टॉक तो अच्छा है बट बीच में सरकार ने जो फैसला यहाँ पे लिया था, आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है कि केमिकल से रिलेटेड अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो कुछ रेस्ट्रिक्शंस यहाँ पे लगा दिए थे, जिसके चलते हम लोग कह सकते हैं जो प्रोडक्ट के साथ ये डील करते थे वो अभी बैन हो चुका है। तो इसके चलते इनको थोड़ा बहुत फ़र्क यहाँ पे पड़ेगा। सो ठीक है, स्टडी करने के लिए आप चाहो तो इसको फोकस में यहाँ पे रख सकते हो। देन बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट आरबीआई से रिलेटेड। यस दोस्तों, आरबीआई की आज एमपीसी की यहाँ पे बैठक थी एंड इससे रिलेटेड बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं सर आउटकम का क्या हुआ। तो दोस्तों उन्होंने आउटकम कोई पब्लिकली सामने यहाँ पे नहीं रखा है। सो, इतना तो पता चला है दोस्तों Rate Hike से रिलेटेड फिलहाल तो कोई भी चीज़ें हम लोग को देखने को यहाँ पे नहीं मिली। एंड यहाँ पे inflation से रिलेटेड यहाँ पे उन्होंने बातचीत यहाँ पे की है एंड inflation से रिलेटेड जो भी रिपोर्ट यहाँ पे बनी है वो उन्होंने डायरेक्टली गवर्नमेंट को सबमिट की है, राइट। तो आप सभी लोगों को पता है यूजुअली inflation अगर काबू में यहाँ पे नहीं आता है तो ये एक फॉर्मेलिटी रहती है, आपको ये काम करना पड़ता है। तो इसके लिए ये एमपीसी की उन्होंने एडिशनल बैठक यहाँ पे बुलाई थी एंड इसके चलते यहाँ पे हम लोग को ये सारा काम यहाँ पे फिलहाल तो देखने को मिल रहा है। सो Rate Hike से रिलेटेड कोई भी चीज़ें देखने को मिली एंड कोई भी पब्लिकली अनाउंसमेंट आज के दिन हम लोग को देखने को यहाँ पे नहीं मिला। डायरेक्ट रिपोर्ट सरकार को यहाँ पे सौंप दी जा चुकी है। सो डेफिनेटली अभी Rate Hike से रिलेटेड अगर हम लोग बात करें तो दिसंबर में जो एमपीसी की बैठक रहेगी वहाँ पे अभी हर किसी का फोकस यहाँ पे रहने वाला है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों YES BANK से रिलेटेड एक गजब की न्यूज़ यहाँ पे सामने आ रही है। शायद से ये इसी के चलते आज हम लोग को भागते हुए देखने को यहाँ पे मिला, बट खबर हम लोग को यहाँ पे अभी अभी आते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो खबर क्या है दोस्तों, तो Yes Bank to transfer stress asset कितना 48,000 करोड़ टू जेसी फ्लावर। ये तो पुरानी न्यूज़ है, बट यहाँ पे सीईओ ने बोला है दोस्तों कि ये नवंबर एंड तक ही ये काम खत्म होने वाला है। सो ये बहुत बड़ा बात है, हम लोग यहाँ पे ज़रूर कह सकते हैं कि क्योंकि ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम YES BANK का तो स्ट्रेस असेट से रिलेटेड ही है। सो जो जितने भी एनपीएस की अगर हम लोग बात करिए ट्रांसफर होगा इससे रिलेटेड, मतलब अभी कौन सा नवंबर मंथ ही चल रहा है, तो कोई बात नहीं, यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि नवंबर खत्म होते होते यहाँ पे वो सारा डील यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। ये सीईओ ने बात यहाँ पे सामने फिलहाल तो यहाँ पे रखी हुई है। सो अच्छी बात है यहाँ पे, जैसे कि मैंने आप लोगों को इसके आज के पहले वीडियो में भी, पहले या सेकंड वीडियो में भी आप लोगों को यहाँ पे बताया था कि अच्छी बात है, बट यहाँ पे टोटली जब तक मार्च यहाँ पे आता नहीं है एंड आरबीआई से हरी झंडी कंप्लीटली ऑफिशियली नहीं मिलते तब तक इसको एज अ लर्निंग स्टॉक के लिए कंसिडर करना है। बट ये मेन न्यूज़ थी जिसके चलते आज हम लोग को अच्छा खासा परफॉर्मेंस होते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। सो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है जरूर कमेंट सेक्शन में बता देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।